हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस एंड बहुत ही ज़्यादा आसान नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पराठा बाइट। उसके लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम आलू को उबाल कर ग्रेट कर लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक बड़े चम्मच के लगभग में तिल, एक बड़े चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। आप इसकी जगह पर लाल मिर्ची का पाउडर डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटी चम्मच चाट मसाला या फिर आमचूर पाउडर ले सकते हैं इसकी जगह पे, और एक चम्मच डाल देंगे कसूरी मेथी। इसके बाद हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच नमक लिया है। बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप सूजी और आधा कप गेहूँ के आटा। आप इस रेसिपी को सिर्फ गेहूँ के आटे से बना सकते हैं या फिर सिर्फ सूजी से भी बना सकते हैं। और इसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी हमें इसमें पानी नहीं डालना है, पहले सूजी और आटे को पहले आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में हम थोड़ा बहुत पानी डालेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और डो में बहुत ही बढ़िया सा बाइंडिंग आ गया है। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका हम सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है। गुनगुना पानी से आटा गूंदने से आटा को रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सूजी जो है साथ के साथ फूलती जाएगी। आप देख सकते हैं मैंने सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लिया और देख सकते हैं बहुत ही थोड़ा सा पानी इस्तेमाल हुआ है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच के लगभग में घी और डो को अच्छे से चिकना कर लेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि हल्का गुनगुना पानी से मैंने आटा लगाया है, तो इसे रेस्ट पे छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। साथ के साथ हम इसे लोइयों में डिवाइड कर लेंगे। तो मैं इसे तीन बड़े साइज़ के लोइयों में डिवाइड कर रही हूँ। यदि आप ठंडे पानी से डो लगाएंगे तो इसको आप 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दीजिएगा ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। और अब हमें क्या करना है, एक एक लोई उठाते जाएंगे, उसको अपने हाथों से अच्छे से चिकना कर लीजिए इस तरीके से और हल्का सा फ्लैट कर दीजिए। और इसके बाद इसमें थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर लेंगे और इसके बाद हम इसको बेलेंगे और इसे हमें बड़ी सी चपाती बेलकर तैयार कर लेना है। और इसे हमें ना तो बहुत ज़्यादा पतला बेलना है, नहीं बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है। मैं आपको दिखाऊंगी इसकी थिकनेस। तो जब ये चिपकने लगा थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर लीजिएगा और इसे हमें बड़ी सी चपाती बेलकर तैयार कर लेना है। और ये लीजिए मैंने इसको बेल लिया है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं किया मैंने, नहीं बहुत ज़्यादा मोटा है। आप देख सकते हैं इस तरीके से मीडियम थिकनेस का मैंने इसको बेल कर तैयार किया है। तो अब हम इसको गिलास से कट कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसको चाकू से अपने अकॉर्डिंग शेप दे सकते हैं, चौकोर शेप या फिर ट्रायंगल शेप। मैं इसको सर्कल शेप दे रही हूँ, गिलास से इस तरीके से इसको कट कर लेंगे, इसे देखने में भी अच्छा लगेगा। इस रेसिपी को आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, फिर सुबह शाम की भूख में कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाना कितना आसान है आपने देखा ही। और साइड का जो एक्स्ट्रा आटा बच जाता है उसको हम दोबारा से लोई बनाकर बेल लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से सारी पूरियाँ हम बनाकर तैयार कर लेंगे।
और ये लीजिए, सारे नाश्ते को मैंने बेल कर कट कर लिया। अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के प्रोसेस में। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर पैन को गर्म किया है। इसमें हम डेढ़ चम्मच घी डाल देंगे और घी को हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। आप यहाँ पर घी की जगह ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप घी में बनाएं। बहुत ज़्यादा घी इस्तेमाल नहीं होता, एक से डेढ़ चम्मच घी में सारे नाश्ते को फ्राई कर सकते हैं। और पैन में एक बार में जितना पूरी आ जाए उतना हम इसमें डाल देंगे और दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, करीब छः से सात मिनट में एक बैच बनकर तैयार हो जाएगा। फ्लेम को मीडियम रखना है और इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। और ये लीजिए, छः से सात मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं हमारी सारी टिक्कियाँ हैं बिल्कुल क्रिस्पी हो गई हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। तो वो भी हम इसको निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए नाश्ते को सेम तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो आपने देखा ना इसे बनाना कितना ज़्यादा आसान है। और ये लीजिए, हमारा गर्मा गर्म नाश्ता बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इसे ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी आज की ये रेसिपी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में।